Hello everyone, welcome again to fine art study. तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे प्रागैतिहासिक काल की चित्रकला के बारे में कि प्रागैतिहासिक काल में, प्राचीन काल में हमें कहाँ से, किन किन जगह से हमें जो चित्रकला है वहाँ उसके जो अवशेष हैं वो मिले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो शुरू करने से पहले देखिए, जो प्रागैतिहासिक काल है उसको तीन भागों में बांटा जाता है, जो उसके बारे में हम पूरा आगे डिटेल में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखिए, जो छापा चित्रों का प्रारंभ माना जाता है, छापांकन पद्धति का, तो उसका जो प्रारंभ है वो प्रागैतिहासिक काल की चित्रकला से ही माना जाता है। सबसे पहले जो पाषाण युग था उसमें औजारों की खोज वो एक ब्रुसफुट नामक विद्वान थे, वैज्ञानिक विद्वान थे सॉरी, उन्होंने की थी। कहाँ की थी? मद्रास के निकट पल्लावरम नामक स्थान पर। ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए, इसके साथ ही ब्रूसफुट जो थे उन्होंने पल्लावरम में 1863 में हस्त कुठार की भी खोज की थी। हस्त कुठार, हस्त कुठार की उन्होंने खोज की थी अठारह में। ये ध्यान रखिएगा, ये भी की थी ब्रूसफुट ने ही। उसके बाद दो बहुत फेमस बुक हैं, एक तो है प्री हिस्टोरिक पेंटिंग जो कि बॉड्रिक ने लिखी थी 1958 में, और प्री हिस्टोरिक इंडिया, इनके नामों में आपको कन्फ्यूजन हो सकता है तो इन्हें आप अच्छे से देखिएगा। प्री हिस्टोरिक पेंटिंग तो बॉड्रिक ने और प्री हिस्टोरिक इंडिया लिखी थी स्टुअर्ट पिगार्ट ने 1950 में। और भारतीय प्रागैतिहासिक चित्रकला का इतिहास ये लिखा था डॉक्टर जगदीश गुप्त ने। देखिए, जो जो प्रागैतिहासिक काल है उसमें जो सबसे प्राचीन केंद्र जो के क्षेत्र है या केंद्र है वो माना जाता है दक्षिण भारत का, ठीक है। दक्षिण भारत का जो वेल्लारी का स्थान है वो सबसे प्राचीन माना जाता है। नेक्स्ट देखिए, जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है कि जो प्रागैतिहासिक काल है, प्राचीन काल था, उसमें जो सबसे ज़्यादा चित्र मिले हैं वो मिले हैं आखेट के। जो शिकार होता है, पशुओं के शिकार से संबंधित जो चित्र होते हैं वो सर्वाधिक मिले हैं। और ये जो चित्र थे, ये इनमें जो चित्र बनाए जाते थे उनमें गेरुए रंग का प्रयोग होता था। अब जो प्रागैतिहासिक काल है उसको हम तीन भागों में बांटते हैं। सबसे पहला तो है पूर्व पाषाण काल, ठीक है, पूर्व पाषाण काल या फिर इसे मेगालिथिक भी बोलते हैं, ठीक है, इसे मेगालिथिक भी बोलते हैं।
मेगालिथिक एज। तो इसका जो टाइमिंग है वो तीस हज़ार ईसा पूर्व से पच्चीस हज़ार ईसा पूर्व माना जाता है। ठीक है, इसका जो जो आदि मानव रहता था, तो आदि मानव का जो प्रमुख जो केंद्र है वो वेल्लारी माना जाता था। ठीक है, और आदि मानव को जो प्राचीन मनुष्य था उसको क्वर्टीजाइट नाम से पुकारा जाता था। तो ये ध्यान रखिएगा आप, जो प्राचीन मनुष्य है, जो प्राचीन समय में स्टार्टिंग में, तो उसमें जो मनुष्य था उसे क्वर्टीजाइट नाम से बुलाया जाता था और आदि मानव का प्रमुख केंद्र जो है वो वेल्लारी को माना जाता है। पहला औजार जो कि पूर्व पाषाण काल में मनुष्य द्वारा बनाया गया, सबसे पहले जो मनुष्य ने औजार बनाया था वो था कुल्हाड़ी। देखिए, सबसे पहले जो पूर्ण पाषाण काल है उसमें जो मनुष्य है वो प्रकृति निर्मित गुफाओं में रहता था। जो प्राकृतिक गुफाएं होती हैं, जो प्राकृतिक गुफाएं होती हैं उनमें मनुष्य निवास करता था और इसके साथ साथ ही वो जो हड्डी होती है, लकड़ी, पत्थर, इन सबसे वो जो औजार है वो जो हथियार है अपने जो जानवर से रक्षा के लिए वो बनाता था। इसके बाद देखिए, मनुष्य लकड़ी, हड्डी, पत्थर आदि के मोटे और भद्दे औजार बनाता था, गुफाओं में रहता था। कवर्टीजाइट यंत्र जो है वो मद्रास, गुंटूर जिले के अंगोला और कुड़ापा नामक जगह से मिले हैं। उसके बाद जो आता है वो आता है मध्य पाषाण काल। जो सेकंड जो एज आती है वो आती है मध्य पाषाण काल। इसे मेसोलिथिक भी बोलते हैं, यहाँ मैं लिख देती हूँ, मेसोलिथिक एज भी इसे बोलते हैं। इसका जो टाइमिंग है वो पच्चीस हज़ार बीसी से दस हज़ार माना जाता है। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखिएगा, इसका जो टाइमिंग है वो पच्चीस हज़ार से दस हज़ार माना जाता है। अब देखिए, जो मध्य पाषाण काल है उसमें जो मनुष्य था उसके रहन सहन में थोड़ा सा और सुधार हुआ। उसने अपने जो औजार थे उन्हें थोड़ा सा बेहतर बनाया, उसने अपने औजारों को ज्यामितीय और सुडौल रूप दिया। ठीक है, मिट्टी बनाने, मिट्टी के जो बर्तन है वो बनाने का उसने प्रयास किया। बिल्कुल परफेक्ट नहीं बने उस काल में, लेकिन उसने प्रयास प्रारंभ कर दिया था। ठीक है, तो ये जो मध्य पाषाण जो काल है वो पूर्व पाषाण और जो नव पाषाण काल है उसका मिला जुला रूप है, उस उन दोनों के बीच की एज है। उसके बाद जो आता है वो है नवपाषाण काल। तो नवपाषाण काल को हम नियोलिथिक एज भी बोलते हैं। नवपाषाण काल को हम नियोलिथिक एज भी बोलते हैं।
नियोलिथिक एज, इसका जो टाइमिंग है वो दस हज़ार से तीन हज़ार ईसा पूर्व तक माना जाता है। अब इसमें क्या हुआ था, जितने भी जो मनुष्य है उसने अपने जो रहन सहन है उसे बेहतर कर लिया था, नए नए उसने प्रयोग करना सीख लिया था। जैसे कि चित्रकला का विकास हुआ, जो गुफाएँ होती थी उनकी दीवारों पर मनुष्य जो है जो चित्र चित्रांकन है वो करने लगा था, रेखांकन करने लगा था बेसिकली। उसके बाद कृषि का विकास भी इसी काल में हुआ, पशुपालन का विकास इसी काल में हुआ। और सबसे महत्वपूर्ण है कि पत्थर का गढ़ा हुआ एक गोल यंत्र मिला है नर्मदा नदी की घाटी से। तो नर्मदा नदी की घाटी से एक गोल यंत्र प्राप्त हुआ नवपाषाण काल में। उसके बाद चाक पर बने मिट्टी के बर्तनों का प्रयोग मनुष्य करने लगा था। उसके बाद हम बात करेंगे, देखिए ये जो गोल यंत्र मिला है इसके साथ साथ ही यहाँ से कुछ दरियाई घोड़े और कुछ अन्य जानवरों की जो हड्डियाँ हैं उनके उनके जो चित्र जो अवशेष हैं वो भी प्राप्त हुए हैं। उसके साथ ही हिरोंजी के टुकड़े, ये पूछा जाता है कई बार एग्जाम में, हिरोंजी के टुकड़े टुकड़े यहाँ पर मिले हैं। साथ ही जो सिलनुमा पत्थर होते हैं, सिलनुमा या सिलबट्टे जिनको बोलते हैं, सिलनुमा पत्थर या सिलबट्टे, तो वो भी हमें नवपाषाण काल से मिले हैं। उसके बाद प्रमुख ऐतिहासिक स्थल की अगर हम बात करें तो सबसे पहले देखेंगे हम उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश बहुत मुख्य है प्रागैतिहासिक काल के जो स्थल मिले हैं उनमें। तो सबसे पहले हम उत्तर प्रदेश के जो प्रागैतिहासिक स्थल हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। देखिए सबसे पहले है मिर्जापुर। तो मिर्जापुर में विंध्याचल पर्वत की कैमूर श्रृंखला के अंदर सोन नदी घाटी में 100 से अधिक गुफाएं और शिलाश्रय प्राप्त हुए हैं। ठीक है, ये देखिए एक मिनट। तो यहाँ की जो सोन नदी की घाटी है वहाँ हमें लगभग 100 से भी अधिक जो गुफाएं हैं और शिलाश्रय हैं वो मिले हैं। ये हम देखेंगे अभी। यहाँ के जो प्रमुख स्थान हैं, यहाँ के अगर प्रमुख स्थान की अगर हम बात करें तो जैसे कि कोहबर, भलडरिया, लखुनिया, कंडाकोट, कोहबर, मढ़रिया, विजयगढ़, घोड़ामंगर, सोरहोघाट, हरनिहरण या खोड़हवा। तो ये सब जो जगह हैं यहाँ से हमें इनकी गुफाओं से, किसी की गुफाओं से, किसी की छत से, दीवार, गुफाओं की छत और दीवारों से हमें जो चित्र हैं वो प्राप्त हुए हैं। और ये जो चित्र हैं वो लगभग पाँच हज़ार ईसा पूर्व के माने गए हैं। ठीक है, ये जो चित्र हैं यहाँ से जो चित्र मिले हैं वो लगभग पाँच हज़ार ईसा पूर्व के माने जाते हैं।
अब देखिए ये जो चित्र है ये मिर्ज़ापुर से प्राप्त हुआ है, सुअर के आखेट का चित्र। ये देखिए बहुत पूछा जाता है ये एग्ज़ाम में कि सुअर के आखेट का चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ है। अब इसमें जो भाव दर्शाए गए हैं, देखिए ये जो सुअर है, सुअर है, इसके जो पीड़ा पीड़ा के यहाँ पर इसमें भाव दर्शाए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट, तो ये आप ध्यान रखिएगा, सुअर का आखेट मिला है मिर्ज़ापुर से। अच्छा, इसके साथ साथ ही जो मिर्ज़ापुर है उसके अलावा वहाँ पर मोहरा पथरी, बागा पथरी, लखट पथरी, ये इस नाम की भी पहाड़ियाँ हैं जहाँ से कि जो प्राचीन काल के जो चित्र हैं वो प्राप्त हुए हैं। उसके बाद हम पढ़ते हैं एक और प्रागैतिहासिक स्थल सोरहो घाट के बारे में। तो सोरहो घाट से हमें शाही के आखेट, हाथ के छापे, मानवाकृति और पशु चित्र जो है वो मिले हैं। ये जो स्थान है ये जो मिर्ज़ापुर है उसी के अंतर्गत आते हैं। तो ये चित्र आपने देखा है सुअर के आखेट का। तो इसमें जो गेरू रंग से ये बनाया गया है और इसमें पीड़ा के भाव को अभिव्यक्त किया गया है। नेक्स्ट है, अच्छा हाथ के छापे के चित्र आप लोग बताइएगा कि हाथ के छापे के चित्र यहाँ से मिले हैं सोरहो घाट से। एक और जगह है कहाँ पर कि हाथ के छापे के चित्र प्राप्त होते हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कहाँ से आपके जो हाथ के छापे हैं उसके चित्र प्राप्त होते हैं। ये क्वेश्चन में जो एग्ज़ाम है उसमें पूछा जाता है। उसके बाद बात करते हैं लखुनिया के बारे में। तो लखुनिया के बारे में उसके बाद में बात करेंगे हम। देखिए सबसे पहले देखते हैं जो लखुनिया है वो गरई नदी के किनारे है, ठीक है। और यहाँ पर हाथी का शिकार, पशुओं का शिकार, घुड़सवार हथिनी की मदद से हाथी को पकड़ते हुए, नृत्य वादन में मस्त व्यक्तियों का समूह, ये जो दो हैं ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। उसके बाद है बारह सिंगे का आखेट। अब आप चित्र देखिए, देखिए इसमें हाथी का शिकार, इसमें हाथी का शिकार दर्शाया गया है, ठीक है। तो ये जो चित्र है ये हमें लखुनिया से प्राप्त हुआ है, क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाथी का शिकार कहाँ से प्राप्त हुआ है, इस टाइप से। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं करिया कुंड। तो करिया कुंड में बारह सिंगे का पीछा करते हुए धनुर्धारी, ये चित्र वहाँ का फेमस है।
उसके बाद है बीढ़म। तो बीढ़म की जो खोज है वो जगदीश गुप्त ने की थी, गुप्ता ने की थी और यहाँ से पहिएदार गाड़ी का चित्र मिला है। इस पॉइंट को आप ध्यान रखिएगा कि ये दोनों ही पॉइंट मेन है बीढ़म में। और ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जो जैसे कि बीडम है, घोड़मंगर है, करियाकुंड है, ये किस जगह में है, ठीक है, जैसे कि यूपी में है, एमपी में है, तो ये क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं इस टाइप से कि ये स्थान कहाँ पर है। तो जो बीढ़म है उसकी खोज जगदीश गुप्ता ने की थी और यहाँ से पहिएदार गाड़ी का जो साक्ष्य है वो मिला है। उसके बाद नेक्स्ट है घोड़मंगर, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो सबसे पहले देखिए घोड़मंगर से हमें गैंडे के शिकार का चित्र मिलता है। ये देखिए जो ये बीच में गैंडा है और चारों तरफ ये शिकारी है और इसका शिकार करते हुए गैंडे के शिकार का दृश्य यहाँ पर है, गैंडे के शिकार का दृश्य। और ये जो जितने भी प्राचीन काल में अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जितने जो प्रागैतिहासिक काल है उसमें जो चित्र है वो किस रंग में बने हैं, तो सभी जो चित्र हैं वो गेरू रंग में बने हैं। और इसे पशुओं की चर्बी में, पशुओं की चर्बी में इसे मिक्स किया जाता था, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं भल्डरिया, भल्डरिया के बारे में। तो इसकी जो खोज है वो काकबर ने की थी अठारह सौ तिरासी में, 1883 में। और यहाँ से जो है वो एक घायल सुअर का चित्र प्राप्त हुआ है। जितने भी प्रागैतिहासिक स्थल मिले हैं उसमें सब में जो मानव की आकृति है वो कम मिली है, लेकिन पशुओं के जो आखेट, पशुओं के जो शिकार के चित्र हैं वो सबसे ज़्यादा मिले हैं। लगभग सभी में पशुओं के जो शिकार है उसी के चित्र मिले हैं। उसके बाद मढरिया, अगेन मोस्ट इम्पोर्टेंट है मढरिया। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है ऊँट का चित्र कहाँ से प्राप्त होता है, तो ये मढरिया से। हरनी हरन से गैंडे के शिकारियों का चित्र ये हरनी हरन से मिलता है। उसके बाद बात करते हैं मलवा के बारे में। तो यहाँ से बिना पहिए की गाड़ी मिली है जिसमें कि आदमी बैठा हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। अभी अपन ने पीछे पढ़ा था, ए, एक मिनट, ये देखिए, हाँ, बीढ़म से आपने देखा पहिएदार गाड़ी का चित्र, ठीक है, और यहाँ आप देखेंगे बिना पहिए की गाड़ी, ठीक है। तो ये दोनों ही पॉइंट आप याद रखिएगा, पहिए की गाड़ी और बिना पहिए की गाड़ी। उसके बाद ये देखिए मलबा से एक और चित्र मिला है जिसमें कि तीन दंडधारी अश्वारोही अपने अपने घोड़े की रास थामे, यानी अपने अपने घोड़े की जो लगाम होती है, ये देखिए ये लगाम अपने अपने घोड़े की इन्होंने लगाम पकड़ रखी है और ये पैदल चल रहे हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये भी, तो ये ध्यान रखिएगा। ये देखिए तीन दंड दंडधारी अश्वारोही अपने घोड़े की लगाम को थामे एक ही दिशा में चल रहे हैं। अगेन मोस्ट इस लाइन पे तो आप डबल स्टार लगा लीजिए। भूत का रहस्यमयी चित्र मिला है डोकवा महारानी कंडाकोट से। मोस्ट इम्पोर्टेंट है जो कि एग्ज़ाम में पूछा भी जा चुका है कई बार कि भूत का रहस्यमयी चित्र कहाँ से मिला है। उसके बाद आ जाते हैं मध्य प्रदेश पर। मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश में जो मध्य प्रदेश में मोस्टली सभी जो है वो बहुत ही प्रसिद्ध है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे पंचमढ़ी की। तो पंचमढ़ी का जो टाइमिंग है वो माना जाता है नौवीं से दसवीं शताब्दी और ये महादेव पर्वत श्रृंखला में स्थित है। एक एक पॉइंट को आप ध्यान रखिएगा, टाइम फिर भी कम पूछा जाता है लेकिन जो पर्वत श्रृंखला है इसके बारे में पूछा जाता है कि किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है। उसके बाद देखिए पंचमढ़ी में एक ये चित्र है जम्बू नृत्यवादन, जम्बूद्वीप में नृत्यवादन का ये चित्र है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप दो आकृतियाँ हैं जो कि नृत्य की मुद्रा में दिखाई दे रही हैं। तो इसकी जो खोज है पंचमढ़ी की वो डी एच गार्डन ने की थी। उसके बाद पंचमढ़ी क्षेत्र के अंतर्गत ही इमली खो, महादेव, बनियाबेरी, बाजार केव, भाड़ादेव, नींबू भोज, लश्करिया खो, सोनभद्रा, ये सब जो जगह हैं वो आती हैं। इमली खो से सांभर के आखेट का दृश्य प्राप्त होता है। नेक्स्ट है देखिए पंचमढ़ी से मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है शहद एकत्रित करते हुए। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये जो चित्र है ये पंचमढ़ी से मिला है। ये देखिए पंचमढ़ी का चित्र है। यहाँ से आप देखते होंगे ये ये जो जो छत्ता होता है वो है और यहाँ से ये जो लोग हैं वो मक्खियों का शहद एकत्रित कर रहे हैं।
नेक्स्ट है भाड़ादेव की गुफा की छत पर शेर के आखेट का दृश्य और महादेव से विशालकाय बकरी का चित्र। अगेन महादेव बाजार से विशालकाय बकरी का चित्र मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि विशालकाय बकरी का चित्र कहाँ से प्राप्त हुआ था, प्राप्त होता है, हुआ है, तो वो हुआ है महादेव बाजार से। उसके बाद है आदमगढ़। हाथी पर चढ़े आखेटकों को जंगली भैंसे का, सॉरी, हाथी पर चढ़े आखेटकों और जंगली भैंसे का आखेट करते हुए दिखाया गया है। मतलब कुछ जो आखेटक हैं, जो शिकारी हैं, वो हाथी पर चढ़े हुए हैं और हाथी पर चढ़कर वो जंगली भैंसे का शिकार कर रहे हैं। उसके बाद छलांग लगाते बारहसिंगा का चित्र, ये भी आदमगढ़ से मिला है और इसकी जो पृष्ठभूमि है, इसका जो पूरा बैकग्राउंड है वो येलो है, ठीक है, येलो है, सॉरी इसका जो बैकग्राउंड है वो डार्क है, लेकिन बैकग्राउंड के, डार्क बैकग्राउंड के ऊपर येलो कलर से जो आकृतियां हैं वो बनाई गई हैं। उसके बाद देखिए सिंघनपुर, तो सिंघनपुर की खोज जो है वो 1910 में एंडरसन ने की थी। उसके बाद एंडरसन की खोज करने के बाद 1913 में अमरनाथ ने और 1917 में पर्सी ब्राउन ने यहाँ के जो चित्र हैं उनका परिचय दिया था। अब ये जो चित्र है, ये जो स्थान है वो मांड नदी के पूर्वी किनारे की ओर स्थित है, ठीक है। ये जो रायगढ़ रियासत है, रायगढ़ रियासत, रायगढ़ रियासत में जो मांड नदी है उसकी पूर्वी पूर्वी ओर स्थित है। यहाँ पर 50 से अधिक शिलाश्रय प्राप्त हुए हैं। द्वार पर असंख्य कंगारू चित्रित हैं। अगेन मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि द्वार पर असंख्य कंगारू ये मिले हैं सिंघनपुर में। घायल भैंस, खरगोश, सूंड उठाए हाथी, हिरण आदि के चित्र भी यहाँ पर प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट बात करते हैं भीमबेटका। अगेन मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है भीमबेटका। भीमबेटका के बारे में तो भीमबेटका में देखिए ये आप चित्र देख सकते हैं। भीमबेटका में एक चित्र दिखाया गया है शिकार नृत्य का, यानी शिकार की खुशी में जो नृत्य करते हैं, शिकार खुश, शिकार नृत्य। यहाँ पर एक जानवर दिखाया गया है और यहाँ पर ये देखिए ये मानव आकृतियाँ बनाई गई हैं। ये देख रहे हैं आप, ये मानव आकृतियाँ बनाई गई हैं जो कि नृत्य की मुद्रा में है।
यहाँ पे बेसिकली इन्होंने क्या सोच के बनाया है वो कुछ हम कह नहीं सकते, लेकिन इन आकृतियों को देखकर अनुमान लगाया जा सकता है कि ये हो सकता है ये इन्हें मारने के लिए दौड़ रहे हों या फिर नृत्य की मुद्रा में, लेकिन इनके जो हाथ पैरों के हाव भाव हैं उन्हें देखकर इसको जो नाम दिया गया है वो दिया गया है शिकार नृत्य। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। तो जो भीमबेटका है उसकी जो खोज है वो उज्जैन विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हैं वाकणकर, उन्होंने की थी। ये भीमबेटका नामक पहाड़ी पर स्थित है। यहाँ से लगभग 600 गुफाएं प्राप्त हुई हैं, लेकिन जो चित्र हैं वो लगभग 275 गुफाओं में ही चित्रों के अवशेष मिले हैं। टोटल गुफाएं 600 के लगभग हैं, लेकिन गुफाओं में जो चित्र हैं वो सिर्फ 275 से मिले हैं। इन गुफाओं में सर्वाधिक लाल रंग का प्रयोग किया गया है। बाकी जो चित्र हैं उनमें मोस्टली गेरू रंग का प्रयोग है, लेकिन यहाँ पर जो चित्र है उनमें लाल रंग का प्रयोग किया गया है। शिकार शिकार नृत्य, हिरण, सुअर, आखेटकों यानी शिकारियों आदि के आदि का जो चित्रण है वो किया गया है। उसके बाद है मंदसौर। तो मंदसौर जो है वो मोरी नामक स्थान है, ठीक है। वहाँ पर जो मंदसौर ज़िले में जो मोरी नामक स्थान है वहाँ पर 30 पहाड़ी खोएँ मिली हैं, जिनमें कि स्वास्तिक, चक्र, सूर्य, कमल, पीपल की पत्तियों आदि के जो प्रतीकात्मक चित्र, प्रतीकात्मक चिन्ह है वो प्राप्त हुए हैं। देहाती बांस से बनी गाड़ियाँ मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। देश देहाती कई बार रिपीट हो चुका है, ये बहुत बार फर्स्ट ग्रेड में भी पूछा जा चुका है। देहाती बांस से बनी गाड़ियाँ तो ये मिली है मंदसौर से। नृत्यरत मानव, पशुओं को हाँकते ग्वाले। उसके बाद है होशंगाबाद। तो होशंगाबाद में जो सबसे फेमस है वो है जिराफ समूह, जो पूछा जाता है एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। जिराफ समूह, चार धनुर्धारी, घोड़े, हाथी सवार आदि अंकित है। उसके बाद ये जो चित्र हैं प्रागैतिहासिक काल में, आप ये पॉइंट्स ध्यान रखिएगा कि पूछा जाए कि अगर प्रागैतिहासिक काल में जो चित्र हैं वो किस पद्धति में बनाए गए हैं, तो वो बनाए गए हैं स्टेंशियल पद्धति में, छेपांकन पद्धति में, ठीक है। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद बात करते हैं बिहार की। तो बिहार में चक्रधरपुर, सिंघनपुर, शाहाबाद में चित्र मिले हैं, जिनमें कि लेटी और शिकार करती मानव आकृतियों को दर्शाया गया है। बिहार के बारे में कम पूछा जाता है, मोस्टली जो है वो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के जो चित्र, जो स्थल है उनके बारे में पूछा जाता है। उसके बाद है दक्षिण भारत। दक्षिण भारत में एक ही है जिसके बारे में मोस्टली पूछा जाता है, वो है वेल्लारी।
वेल्लारी का आप ध्यान रखिएगा, वेल्लारी, रायचूर, वसनगुड़ी से जो चित्र है वो मिले हैं मिले हैं। रायचूर जो है वो ऋषिमुख पर्वतमाला में, रायचूर की जो ऋषि ऋषिमुख पर्वतमाला है वहाँ पर श्री एवं श्रीमती अल्चिन ने खोज की थी। दक्षिण भारत का सबसे प्रमुख प्रागैतिहासिक स्थल वेल्लारी, डायरेक्ट पूछा जाता है ये भी क्वेश्चन। दक्षिण भारत का प्रमुख प्रागैतिहासिक स्थल है वो कौन सा है, तो वो है वेल्लारी। यहाँ से जो वेल्लारी है वहाँ से 1892 में एफ फासेट ने चित्र प्राप्त किए थे या चित्र की खोज की थी। उसके बाद देखते हैं राजस्थान के बारे में। तो राजस्थान के बारे में बहुत कम पूछा जाता है। तो जो राजस्थान है वहाँ पर जो अलनिया नदी घाटी है वहाँ से ये प्रागैतिहासिक काल के चित्र प्राप्त हुए हैं और इन्हें सीता जी के मांडने भी कहते हैं। जो स्थानीय जो लोकल लोग हैं, लोकल लैंग्वेज में वहाँ पर जो है उन्हें सीता जी के मांडने कहा जाता है। अगेन यहाँ के जो चित्र हैं वो गेरू रंग से चित्रित हैं। जंगली सांड, हिरन, भालू, बकरी, गाय और मानव आकृतियों के यहाँ पर चित्र प्राप्त हुए हैं। तो राजस्थान में देखते हैं झालावाड़, दर्रा, भरतपुर और गागरोन से जो प्रागैतिहासिक काल है वहाँ उसके चित्र हमें प्राप्त हुए हैं। तो ये थे हमारे प्रागैतिहासिक काल के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जो पॉइंट्स। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम जो पॉइंट हमारे रह गए हैं उनके हम क्वेश्चन आंसर की एक सीरीज लेके आएंगे। इसी से संबंधित जो हमारे बाकी बचे हुए पॉइंट्स हैं वो आपके क्वेश्चन आंसर में क्लियर हो जाएंगे। 25 से 30 क्वेश्चन उसमें होंगे। तो आप ये वाला देखने के बाद वो वाला क्वेश्चन आंसर का जो वीडियो है वो ज़रूर देखिएगा। इससे आपके दो वीडियो से पूरा प्रागैतिहासिक काल जो है वो क्लियर हो जाएगा। Thank you.